बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है।
kintan नाम का एक बच्चा School में पढ़ता था जिसको उसके सीनियर्स ने इतना पीटा कि नौ दिन के अंदर अंदर ही बच्चे की मौत हो गई।
और वजह सिर्फ इतनी कि वो लंच ब्रेक में खेलते वक्त गलती से उनसे टकरा गया था।
कैसे बच्चे होते हैं जो इतने छोटे से बच्चों को इतनी गंदी तरीके से मार दे कि वो मेरा बेटा खत्म ही हो गया।
हम लोग बच्चे को रोक रखे, अभी School नहीं भेजेंगे, जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक नहीं भेजेंगे।
लंगड़ाते हुए आ रहा था उस दिन से, फिर वो पैरों पर नहीं चला अपने।
भाई बहुत बुरा हुआ है, क्या कर सकते हैं, हमारे को भी डर हो गया इस बात में।
और वॉशरूम के आगे मारा था, हमने कहा वॉशरूम वाला कैमरा दिखा दो तू।
ये बताइए आगे अपने बच्चे कौन पढ़ाएगा? कोई सुरक्षा नहीं, यहाँ दो दो School खुले, न कोई पुलिस वाला नहीं आता, कोई नहीं आता।
पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी अभी भी नहीं मिली मेरे को, सात दिन हो गए हैं। जब तक लड़ा जा रहा लड़ लेंगे, बाकी तो हम तो भगवान पे ही डिपेंड है, सरकार से तो कोई उम्मीद है नहीं।
अगर किसी मंत्री का किसी का मरता तो एक मिनट में ये School सील हो जाता। एक गरीब बच्चों का बच्चा मरा है तो इसकी किसी लिए कोई कार्रवाई नहीं, कुछ नहीं हो रहा।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Jhalko Delhi में और आपके साथ मैं हूं परम। सरकारी School अक्सर अपनी प्रशासन व्यवस्था, चाहे वो शिक्षा की व्यवस्था हो, चाहे वो सुरक्षा की व्यवस्था हो या किसी भी तरह की व्यवस्था हो, वो सुर्खियों में बना रहता है। वहीं सरकारी School में कई वारदात भी होती हैं और वो भी चर्चाओं में रहती हैं। लेकिन अगर वारदात इस तरह से घट जाए कि किसी बच्चे की जान चली जाए तो ये काफ़ी माँ बाप के मनों में सवाल पैदा करता है। एक ऐसी वारदात इस School में हुई जिसने ग्यारह वर्षीय बच्चे की जान ले ली। kintan नाम का एक बच्चा School में पढ़ता था जिसको उसके सीनियर्स ने इतना पीटा कि नौ दिन के अंदर अंदर ही बच्चे की मौत हो गई।
बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है।
इस बारह साल के बच्चे kintan को उसके School के सीनियर्स ने इतनी बेरहमी से पीटा कि नौ दिन बाद इंटरनल इंजरीज के चलते उसकी जान चली गई। और वजह सिर्फ इतनी कि वो लंच ब्रेक में खेलते वक्त गलती से उनसे टकरा गया था।
इस घटना के बाद जो है School में पढ़ रहे, ना सिर्फ इसी School में बल्कि किसी भी School में पढ़ रहे बच्चों के माँ बाप के मनों में काफ़ी सवाल खड़े हो गए हैं। आज हम यही मौजूद है और उस बच्चे के माँ बाप से जानेंगे कि आखिर ये घटना किस तरह से हुई। इस वक्त जो है हम उसी School के बाहर है और यहाँ से आ जा रहा है ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जिसको इस घटना के बारे में ना पता हो। भाई साहब, आप कहाँ से आए हो?
मैं तो पीछे रहता हूँ।
पीछे। आपको इस घटना के बारे में पता है?
ये तो पब्लिक ने बताया, जो यूट्यूब पे देखा तो हम आ गए हैं। हाँ, तो
क्या कहेंगे आप, इतनी बड़ी घटना एक School में हो गई है,
इसके लिए तो कार्रवाई होनी चाहिए और इसको सुरक्षा यहाँ देनी चाहिए। ये अपने प्रिंसिपल की जिम्मेदारी, पी टी ए की जिम्मेदारी, अंदर कुछ देखते नहीं है, ना कुछ करते ना बाहर आके देखते हैं बाहर क्या हो रहा है, अंदर बैठे रहते हैं। इनको दिक्कत कि कोई किसी बच्चा मरे ना मरे कोई मतलब नहीं किसी से।
कोई अभी तक ऐसी कार्रवाई हुई है उस बच्चे के केस को लेकर?
अभी तक होती तो पकड़े नहीं जाते हो, अभी कोई नहीं पकड़ा गया।
हम्म हम्म School की सुरक्षा व्यवस्था पे क्या कहेंगे कि बच्चे सुरक्षित हैं स्कूलों में?
सब ऐसे ही हैं। नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है।
नहीं है। आप यहीं रहते हो,
हाँ, मैं यहीं रहती, मेरे बच्चे भी इसी School में पढ़ते हैं।
इसी School में पढ़ते हैं, तो क्या अब क्या आपको क्या फील हो रहा है कि बच्चे इसी School में और इसी School में ऐसी घटना हो गई है?
हाँ हाँ,
हम्म तो क्या जिस बच्चे के साथ हुआ है उसको कोई इंसाफ मिला है या जिन्होंने पीटा
तो एक बच्चा उठाएगा तो
अभी नहीं मिल अभी नहीं मिला है, अभी नहीं मिला है, लेकिन मिलना चाहिए।
हो? हम्म
हम लोग बच्चे को रोक रखे, अभी School नहीं भेजेंगे जब तक इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक नहीं भेजेंगे।
हम्म नहीं भेजोगे।
नहीं,
School में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके माँ बाप का समर्थन मिल रहा है उनके परिवार को?
ये तो मेरे को पता नहीं है।
नहीं पता आपको इस बारे में।
नहीं।
यही पढ़ते हो, इसी School में पढ़ते हो?
हाँ।
कौन सी क्लास में हो?
एट।
एट्थ में। आपके School के एक बच्चे को मारा और वो मर गया, क्या कहोगे?
यही कहूँगा कि ये गलत हुआ।
हम्म आपको पता था उस घटना के बारे में?
तो आपको भी नहीं,
नो।
नहीं पता था।
ये छोटा बच्चा है, मैं भी यहाँ पढ़ता हूँ,
ग्रुप पे भेजा था तब हमें पता लगा था अगले दिन।
हम्म अगले दिन, उस दिन आप School आए थे वैसे?
हाँ।
क्या आप कभी जानते हो उस लड़के को, कभी देखा था School में?
नहीं, वो एक ही दिन आया था School, ग्यारह तारीख को बस।
अच्छा, हाँ, और उसी दिन पीटा है उसको?
हाँ।
किसने पीटा है
पता नहीं, ये नहीं पता।
ये नहीं पता आपको? तो School की तरफ से कोई नोटिस आया इस चीज को लेके अभी तक आपके पास?
नहीं।
कोई नोटिस नहीं आया। क्या कहेंगे आप, एक School में बच्चे के साथ ऐसा हुआ है?
भाई बहुत बुरा हुआ है, क्या कर सकते हैं, हमारे को भी डर हो गया इस बात में।
हम्म
हमारा बच्चा पढ़ता है हमारे यहाँ,
हमारा भी एक बच्चा पढ़ता था, हमें भी डर लगता है यहाँ भेजने का।
यही पढ़ता है आपका बच्चा?
हाँ, यहीं पढ़ता है।
हम्म तो School की तरफ से कोई नोटिस आया है कि बच्चे School आए या क्या कुछ भी?
तो कोई कार्रवाई
कुछ ही नहीं आया, रोज मैसेज कर देते कि आज छुट्टी है, आज छुट्टी है।
कोई कार्रवाई नहीं,
बच्चों की दसवीं क्लास में बच्चा हमारा, उसकी पढ़ाई भी बर्बाद हो रही है और ये कुछ कार्रवाई भी नहीं हो रही और कुछ भी नहीं हो रहा है।
हम्म आपको लगता है ऐसे School में बच्चे को पढ़ने भेजना चाहिए, और वो भी एक सरकारी School में जो कि सरकार को आश्वासन देना चाहिए सुरक्षा का बच्चों को लेके?
सरकार कुछ नहीं करे,
अब पढ़ना तो पढ़ाना तो चाहिए, गरीब आदमी है, लोग क्या करेंगे, बच्चे को पढ़ाने के लिए भेजते तो है, पर क्या करें बताओ।
हाँ। हम्म
इसमें सोचने की बात तो ये थी किसी के पास खर्चा है नहीं है, पर भी यहाँ इनका इनको तो महीने वाले दिन मिल जाती है, बच्चों का कहाँ ध्यान देते हैं, और कुछ भी
हम्म हम्म हम्म
ये प्रिंसिपल को ध्यान नहीं देता।
नहीं है इनका, कुछ नहीं देता है ये। बच्चे भी कह रहे नया प्रिंसिपल आया, कुछ ध्यान नहीं दे रहा इस टाइम में, और जिसका खो गया वो तो खो ही गया देखो, पर आगे डर भी तो घुस गया।
हम्म हम्म
हाँ,
ये बताइए आगे अपने बच्चे कौन पढ़ाएगा? कोई सुरक्षा नहीं, यहाँ दो दो School खुले, न कोई पुलिस वाला नहीं आता, कोई नहीं आता। ये बताओ, ये बच्चे मरवाने के लिए School में भेजा जाता है या क्या करने के लिए भेजा जाता है?
कुछ नहीं, देखो बंद करके बैठ गए, इनका क्या बिगड़ गया
ठीक है ना, प्रिंसिपल आता ना ना पी टी आई आता, ना इनका सिक्योरिटी गार्ड अंदर लगा रहे, कुछ नहीं। तनख्वाह ले जाते, घर सो जाते हैं अपने तनख्वाह से मतलब, वो किसी मतलब नहीं है।
और क्या।
कोई देख रहा है कोई बाहर आके क्या हो रहा है? अगर इनका बच्चा मरेगा तो इनको क्या होगा?
हम्म
अगर यदि इनका बच्चा मरता है तो उनको क्या दुख होगा? अगर किसी मंत्री का किसी का मरता है तो एक मिनट में ये School सील हो जाता है।
वो तो इंक्वायरी हो जाती, पुलिस रेड करते।
एक गरीब बच्चों का बच्चा मरा है तो इसकी किसी के लिए कोई कार्रवाई नहीं, कुछ नहीं हो रहा ना कोई आगे देख रहा है।
हम्म
एक मनोज जिंदल जी आए थे, उन्होंने आश्वासन दिया है, वो क्या देंगे क्या करते कार्रवाई, हम उनके लिए चाहते हो आए तो सही, बाकी कोई नहीं आया यहाँ पे।
तो इस वक्त जो है मेरे साथ kintan की माँ जो है वो खुद मौजूद हैं, तो चलिए इन्हीं से जानते हैं कि आखिर क्या घटना हुई थी जिससे इनके बेटे की जान तक चली गई।
क्या हुआ था उस दिन ऐसा कि कोई kintan ने आपको घर आके कुछ बताया हो कि कुछ हुआ है उसके साथ?
उसने सबसे पहले तो मुझे यही बताया था मम्मी मेरे पैर में दर्द हो रहा है, लेकिन ज़्यादा पूछने पे फिर क्या कहते कह रहा कि मम्मी मैं गिर गया हूँ, ये कहा था उसने।
हम्म।
लेकिन हमने उस समय तो उसको पेन किलर दे दिया था और फिर उसके बाद दीपचंद बंधु भी ले गए थे हम।
हम्म।
तो उसके दूसरे दिन उसको फीवर हो गया हल्का सा, और जो उसका थोड़ा सा पैर का दर्द था ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तेज़ तेज़ की रोने लग रहा था वो। तो फिर उसके बाद हमने फिर भी उसे वही दवाई दी थी जो उसको मिली रखी थी पेन किलर, लेकिन उसका दर्द नहीं कम हो रहा था बिल्कुल भी। तो तीन चार दिन हो गए उसको ऐसे दर्द में। तो फिर उसके पापा ने बोला मैं School जा रहा हूँ, जो बात है मुझे अभी बता दे। तब उसने कहा मेरे School के बड़े बच्चों ने वॉशरूम के आगे मेरे को उठा के पटक दिया है, जिसकी वजह से मैं क्या कहते हैं, मैंने कहा कि ऐसा क्या तूने कर दिया? कह रहा कुछ नहीं किया था मम्मी, खाली कंधे से कंधा टच हो गया था बड़े बच्चों से, इतनी सी गलती के पीछे उन्होंने मुझे ऊपर से नीचे पटक दिया उठा करके गोदों में, तीन लड़कों बताया था उसने। तो फिर शनिवार को उसकी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, फिर हम उसको दीपचंद बंधु लेके गए दोबारा। तो शनिवार को ही शाम को शायद वो सात आठ बजे पता नहीं शाम को ही एक्सपायर हो गया था। वो बच्चों की चोट की वजह से हुआ था। मैं बस School वालों से भी यही कह रही हूँ, मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए, खाली जो वो बच्चे हैं ना, जिन लड़कों ने उसको मारा है, बड़ी क्लास के बच्चों ने, उन बच्चों को मेरे को भाई दिखा तो दो तुम कैसे बच्चे होते हैं जो इतने छोटे से बच्चों को इतनी गंदी तरीके से मार दे कि वो मेरा बेटा ख़त्म ही हो गया। और जिस दिन से वो School गया था लंगड़ाते हुए आ रहा था, उस दिन से फिर वो पैरों पे नहीं चला अपने, आखिरी टाइम पे भी बस अपने पापा के कंधों पे ही चला गया, लेकिन मेरा बेटा पैरों पे नहीं चल पाया। और उसके बाद भी अभी भी मेरे आज की सत्ताईस तारीख हो रही है ना, अभी भी मैं विश्वास में ही बैठी हूँ कि मुझे ये अभी भी नहीं पता मुझे कि मेरे बेटे के साथ क्या हुआ था। मैंने पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी अभी भी नहीं मिली मेरे को, सात दिन हो गए हैं, बीस तारीख को ख़त्म हुआ था मेरा बेटा, लेकिन अभी भी मेरे पास ना पोस्टमार्टम रिपोर्ट है ना उन बच्चों की कुछ हिस्ट्री बताई जा रही है School वालों की तरफ से कि क्या तुमने किया है भाई, ऐसा तो कुछ तो होगा ना। और वॉशरूम के आगे मारा था, हमने कहा वॉशरूम वाला कैमरा दिखा दो तुम, तो वहाँ पे वॉशरूम में कैमरा ही नहीं लगा। जो केजरीवाल सरकार यूँ कहती है कि मैंने पूरी दिल्ली में कैमरे लगा रखे हैं, तो क्या ये दिल्ली से बाहर के School है? सोलह सौ बच्चों में खाली चार कैमरे लगे हैं, वो भी एक ग्राउंड में लगा है और प्रिंसिपल के इधर लगे, बाकी कुछ भी नहीं। अगर उस दिन एक कैमरा भी लगा होता सही से, वॉशरूम के आगे लगा होता या उस गैलरी में लगा होता, तो मेरा बच्चा मेरे साथ होता। तो भाई इसमें हर तरीके से मैं तो यही कहूँगी केजरीवाल सरकार से कि मेरे को आपकी कोई भी फ्री सुविधा नहीं चाहिए, लेकिन मेरा बेटा दे दो भाई, मैंने बड़ी नाजों से पाला था और जो आपकी एक गलती की वजह से मेरा बेटा चला गया, मेरे को नहीं मिलेगा, मैं परेशान हो गई। उनसे यही कह दो कि भाई आपकी सरकार है, सब कुछ आपका है, लेकिन भाई बेटा तो मेरा था, मुझे इंसाफ तो दे सकते हो। और मुझे नहीं लग रहा वो भी मुझे मिलेगा, क्योंकि सात दिन हो गए हैं। मुझे अपने घर में बैठना चाहिए, अपने बच्चे की फ़ोटो के आगे। आज मेरा बच्चा रोड पे बैठा है, मैं उसके आगे बैठी हूँ, इससे बड़ी क्या बात होगी। तो भाई सब कुछ उनका है, हमारा क्या है। मैं तो हम तो गरीब इंसान हैं, खाली हम मांग ही सकते हैं ना और लड़ सकते हैं बस। जब तक लड़ा जा रहा लड़ लेंगे, बाकी तो हम तो भगवान पे ही डिपेंड है, सरकार से तो कोई उम्मीद है नहीं भाई। अगर इतनी सी भी उम्मीद होती तो यहाँ पे केजरीवाल का जो वो विधायक है यहीं पे रह रहे, बिल्कुल एक बार भी नहीं आए वो मिलने, एक बार भी नहीं आए, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है बल्कि।
वो एक बार भी नहीं है।
और मैंने तो ये भी सुना है कि इधर उधर वो उद्घाटनों में गए हैं, रोडों के रोडों के उद्घाटन हो रहे हैं वो कर कर के आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक बार भी नहीं आए हैं।
जब kintan ने आपको बताया था कि उसको बड़े बच्चों ने मारा है, तो क्या kintan ने बताया कि वो बच्चे कौन थे या वो उनको जानता हो?
हाँ हाँ, मैंने उससे पूछा था कि बेटा अगर मारा तो तेरे देखे होंगे ना, तो कह रहा मम्मी मैं उनसे फर्स्ट टाइम ही टकराया था, तो मुझे उनका नाम नहीं पता, कुछ नहीं पता। वो भी नाइन और एट्थ के इसलिए बता रहे क्योंकि टाई अलग अलग है हर क्लास की। तो कह रहा मम्मी उन्होंने लाल कलर की टाई लगाई थी, वो नाइन्थ और एट्थ के बच्चे लगाते हैं और वो देखने में अलग ही दिख रहे थे, वो बड़े बच्चे हैं। हाँ, तो उसने यही बताया था। तो हमने सोचा चल इतना तो बता दिया, वॉशरूम भी बता दिया उसने, तो खाली क्या है वॉशरूम के आगे अगर एक कैमरा भी लगा होता एक, तो हमें शायद इतनी बड़ी लड़ाई नहीं लड़नी पड़ती और मेरा बच्चा नहीं खोता जो कि मैंने खो दिया आज सरकार की कमी की वजह से। एक बच्चा तो खो दिया, मुझे उम्मीद नहीं है कि इंसाफ भी मिलेगा। सात दिन हो गए मुझे बैठे बैठे, मैंने अपने बच्चे का तो दर्द फील कर ही रही हूँ मैं अंदर से, लेकिन आज मैं सरकार की तरफ से भी बिल्कुल बे कुछ उम्मीद ही नहीं है।
School की तरफ से कोई आश्वासन या टीचर्स ने कोई लड़कों की कोई इन्फॉर्मेशन बताई हो?
इतनी सी भी नहीं बताई, इतनी सी भी। ऐसा नहीं हो सकता School में कोई घटना हुई और हमें पता ना हो, सब कुछ पता होता है। और भाई नहीं बता रहे तो वो School वाले क्यों इतना फेवर कर, क्या मालूम वो तीन बच्चे आए तो उनके पीछे कोई टीचर भी आ जाए, क्योंकि हमने देखा नहीं है, सी सी टी वी कैमरे थे नहीं।
आप लोग School भी गए थे तो प्रिंसिपल ने क्या आपको बोला इस पे? प्रिंसिपल ने कुछ बोला?
प्रिंसिपल ने यही बोला था कि हम देख रहे हैं, हमें टाइम दो, हमें टाइम दो, हमें टाइम दो, लेकिन हमारे बच्चे के पास टाइम नहीं बचा, वो चला गया। अब हम किस चीज़ पे टाइम दे भाई, अभी भी टाइम ही मांग रहे हो तो हमने दे रखा है, तो क्या अब हमारे पास टाइम कैसे हो, कुछ है ही नहीं। हम रोड पे बैठे, अभी भी एक भी School का टीचर या प्रिंसिपल यहाँ नहीं आया।
क्या अपील करना चाहेंगे सरकार से?
सरकार तो अपने सभी वादों पे और हर चीज़ पे खरी नहीं उतर रही है। और इसमें सरकार से मैं क्या उम्मीद रखूं, क्योंकि ये जिस School में मेरा बच्चा पढ़ता था वो भी दिल्ली सरकार से है, और जिस हॉस्पिटल में उसका इलाज होना था वो भी दिल्ली सरकार के अंडर है। तो मेरे को नहीं लगता है कि वो किसी भी तरीके की हमारी मदद करेंगे, क्योंकि उनकी नाकामियां सारी की सारी जनता के सामने आ चुकी हैं।
और जो पुलिस में आप लोगों ने कंप्लेन की हो तो पुलिस का क्या जवाब है? कोई इस पे प्रतिक्रिया की है पुलिस ने?
पुलिस ने प्रतिक्रिया उनका जो भी उन्हें करना है वो कर रहे हैं, धीरे धीरे अपनी सी सी टी वी वगैरह निकाल रहे हैं और तहकीकात कर रहे हैं, बच्चों को पकड़ भी रहे हैं, पूछताछ उनकी जारी है।
जारी है। तो School में जब पूछताछ के लिए गए तो School के बच्चों ने कुछ बताया हो कि उन्होंने देखा था पीटते हुए? क्योंकि सी सी टी वी तो थे ही नहीं वहाँ, तो बच्चे ही देख सकते होंगे।
दो बच्चों ने बताया था और और भी लोगों बच्चों को काफ़ी कुछ पता है और School प्रशासन को भी काफ़ी कुछ पता है, लेकिन ये अपनी नाकामियों को सिर्फ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं।
तो जैसा कि आपने जो है kintan की माँ को भी सुना और उसके पापा को भी सुना, आप पीछे देख सकते हैं कि कैसे एक हंसता खेलता परिवार जो है वो उजड़ गया, क्योंकि जो kintan था वो अपने घर का इकलौता चिराग था, जो कि आज वो नहीं रहा। आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह से इनको इंसाफ लेने के लिए ये सब करना पड़ रहा है, क्योंकि सरकार शायद सो चुकी है, वो अपनी कमियां तो शायद वो कभी देखे ही ना या उसको एक्सेप्ट ही ना करे, इसीलिए ये केस जो है अभी तक इतना दबा हुआ है और इनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। नौ से दस दिन जो है आज इस केस को हो चुके हैं। तो मैं जो है सरकार से यही अपील करना चाहूँगी, क्योंकि अभी वो वक्त निकल गया कि जिम्मेवार कौन है, अभी वक्त वो आ गया है कि जिम्मेवारी किसकी है और कौन जिम्मेवारी लेगा इन्हें इंसाफ दिलाने की। और जल्दी से जल्दी हम यही अपील करना चाहेंगे कि इनको जल्दी से जल्दी इंसाफ मिले। हैशटैग को जस्टिस फॉर kintan को इतना वायरल करो कि इनको इंसाफ मिलने में बिल्कुल भी देर ना हो। आप कुछ कहना चाहेंगे?
मैं अपने भाई बहन और माताओं से यही अनुरोध करूंगा कि kintan सिर्फ मेरा बच्चा नहीं था, वो सबका बच्चा था। और धीरे धीरे तो सिर्फ आप लोगों से यही अनुरोध करूंगा, हैशटैग जस्टिस फॉर kintan को वायरल करें।
तो देखते रहें आप Jhalko Delhi ऐसे ही, और अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को खूब वायरल करें कि kintan को जल्दी से जल्दी इंसाफ मिले और हमारी सोई हुई सरकार जल्दी से उठ सके। धन्यवाद।